लोकसभा तैयारियों में जुटी समाजवादी पार्टी लगातार बैठकें कर रही है। आज भी पूर्व विधायक विधायक और जो लोकसभा या विधानसभा के प्रत्याशी थे उनकी बैठक बुलाई थी। बैठक में कई सारी चीज़ें हुई। खबर ये है कि Mayawati को लेकर के akhilesh yadav ने नरम रुख अख्तियार किया और कुछ सीटों को लेकर के भी अपने विधायकों को बताया किन सीटों पर चुनाव लड़ना है। हमारे साथ बैठक में शामिल थे पूर्व विधायक बैजनाथ दुबे शामिल थे बैठक में। बैठक में आज क्या क्या हुआ?
ऐसा आज 11 बजे से 3 बजे तक बैठक चली, उसमें तमाम मुद्दे थे। एक तो तमाम जो पार्टी के विधायक हैं या पूर्व विधायक हैं या प्रत्याशी हैं, उन लोगों ने booth committee, sector committee, zone committee नहीं जमा किया था, तो उसके लिए निर्देश जारी हुआ कि 18 तारीख तक आप लोग हर हाल में जमा कर दीजिए। दूसरी चीज़ है जो विशेष करके उन्होंने कहा कि किसी भी पार्टी के नेता, चाहे जिस पार्टी के हों, किसी भी पार्टी के नेता के खिलाफ या ऐसे कोई शब्दों का प्रयोग ना किया जाए जिससे उनको बुरा लगे।
Mayawati को लेकर के कहा कि उनका सम्मान करना चाहिए या Mayawati के खिलाफ कोई टिप्पणी ना करें।
नहीं नहीं, उन्होंने कहा कि जो बड़े हैं अपने से, जैसे Mayawati जी भी बड़ी हैं, तो हम उनका सम्मान करते हैं। हमने किसी नेता के खिलाफ कभी अपमानजनक शब्दों का प्रयोग नहीं किया है, हमने सबका सम्मान किया है। उसी तरह आप लोग भी सारे पार्टी के लीडरों का सम्मान करिए।
खबर ये है कि कांग्रेस बीएसपी गठबंधन को लेकर के बातचीत चल रही है। दो दिन से अखिलेश पे लगातार Mayawati हमलावर थी। अखिलेश ने आज क्या कहा कि कांग्रेस और बीएसपी जो बातचीत कर रहे हैं, अगर गठबंधन में आ रही है तो क्या स्थिति रहेगी?
उन्होंने अपने मीटिंग के दौरान कोई ऐसी बात नहीं की कि कांग्रेस और बीएसपी और हमारा गठबंधन हो रहा है। उन्होंने इतना कहा कि गठबंधन हो रहा है, आप लोग उस पर सहमत हैं तो आगे बात बढ़ाई जाए। तो सभी लोग सहमत हैं गठबंधन से, तो गठबंधन पक्का है होगा। अब ये वहाँ क्लियर नहीं हुआ कि बीएसपी से भी होगा कि नहीं होगा, तो बीएसपी कोई लाइन में नहीं है, हम लोगों की जानकारी में नहीं है।
सीटों को लेकर के पेच फंसा हुआ है। सपा सात आठ सीट देने की बात कर रही है, कांग्रेस इक्कीस बाईस सीटें दो हज़ार नौ में जो जीती थी वो मांग रही है। क्या निर्णय हुआ, क्या संकेत दिए अखिलेश सात आठ सीट देंगे या दस बारह सीट देंगे?
अभी तक कांग्रेस के तरफ से सीट मांगने की बात नहीं हुई है। अभी आज तक दोनों तरफ से तैयारी हुई है। आज कुछ ऐसी बात है कि शाम तक बात कांग्रेस से माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के द्वारा हो, होगी। इसके लिए आज के बाद पता लगेगा कि कितनी सीट मांग रहे हैं, कितना ये दे रहे हैं और कितना वो लड़ने लायक हैं।
इससे राहुल गांधी से बात होगी या खड़गे साहब से?
नहीं, कमेटी है, उस कमेटी से बात होगी। आज आज उन्होंने बताया कि आज बात होगी कांग्रेस वालों से।
लेकिन चर्चा है सपा कुछ गिनी चुनी सीटें जो जीती है या दो नंबर पे रही है वो सीटें देना चाहती है या ऐसे मिला करके करीब।
देखो, उत्तर प्रदेश में केवल केवल जो है समाजवादी पार्टी का जनाधार है, न बसपा का है, न कांग्रेस का है, न और अन्य का है। बीजेपी के मुकाबले समाजवादी पार्टी लड़ रही है और उसका काफ़ी वोट है, तो इसलिए हम और कहीं तो मांगने नहीं जा रहे हैं, तो उत्तर प्रदेश में तो हम ज़्यादा से ज़्यादा सीट लड़ेंगे ही।
आपको क्या लगता है कितनी सीटें समाजवादी पार्टी कांग्रेस को देगी?
अब हमारे समझ से तो आठ दस देना चाहिए,
और आरएलडी या जो चंद्रशेखर मांग रहे हैं सीटें,
इसमें भी सात आठ सीट जाएगी।
आरएलडी को सात आठ सीटें जाएगी,
अब यह हमें कुछ पता नहीं है ठीक से, ना बताया गया है, लेकिन उन्होंने अपनी सूची दे दिया है, उन्होंने नाम भी दे दिया है और उन्होंने लोकसभा का भी नाम दे दिया है।
लेकिन लगभग कुछ आइडिया।
लेकिन अभी अंदर खाने की बात है, इसमें माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी जाने, जो निर्णय लेंगे हम सभी लोग उनके साथ हैं।
और कई सारे जो मुद्दे थे, खास करके धर्म को लेकर के जो टीका टिप्पणी समाजवादी पार्टी के कई ऐसे नेता हैं जो कर रहे हैं, जिसका विरोध हो रहा है, उसको लेकर के कुछ बातचीत हुई कि बातों पे बोलना है या पार्टी की क्या लाइन है, बीजेपी को कैसे हम लोग।
उन्होंने कहा है कि किसी भी धर्म, किसी भी जाति के बारे में कोई टिप्पणी हमारे पार्टी के नेता न करें, क्योंकि हम सभी धर्मों को मानते हैं, सभी जातियों का सम्मान करते हैं और हमारा धर्म और हमारा भगवान पीडीए है। जो गरीब लोग हैं, देश और प्रदेश के जो गरीब लोग हैं, वो हमारे भगवान हैं। हमें दरिद्र की सेवा करना है, उनको आगे बढ़ाना है, पिछड़ों को, दलितों को, अल्पसंख्यकों को, अगड़ों को और आधी आबादी को, सब लोगों को आगे बढ़ाना है। इसलिए जाति और धर्म से हमें कोई टीका टिप्पणी नहीं करना है। सबकी जात और सब धर्म को हम मानते हैं।
अयोध्या में बाईस तारीख का जो प्रोग्राम है प्राण प्रतिष्ठा को लेकर के, उसके बारे में कुछ चर्चा हुई, akhilesh yadav जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं, क्योंकि akhilesh yadav लगातार कह रहे हैं निमंत्रण नहीं मिला, विश्व हिंदू परिषद की तरफ से आ गया है कि मैंने निमंत्रण दिया है।
उन्होंने कहीं कोई निमंत्रण नहीं दिया है, उनको कोई कार्ड नहीं मिला है। अब व्हाट्सएप पर कोई भेजा हो या व्हाट्सएप पर दिखाई दे रहा हो तो हो, लेकिन उन्होंने कहा मुझे कोई निमंत्रण नहीं मिला है। आज भी बैठक में उन्होंने कहा कि हमको कोई निमंत्रण नहीं मिला है और प्रेस के सामने भी कहा कि हम जो जिसको बता रहे हैं कि उन्होंने भेजा उनको मैं जानता भी नहीं हूँ।
बैठक में चर्चा हुई, अभी उनका बयान आया, आलोक कुमार जो विश्व हिंदू परिषद के अंतर्राष्ट्रीय अध्यक्ष कार्यवाहक, उन्होंने कहा मैं कार्ड भिजवाया।
अब वो कार्ड भिजवाए होंगे लेकिन वहाँ पर नहीं गया है।
तो आज की बैठक में कई सारे मुद्दों पे बातचीत हुई, जो उनके नेता थे, खास करके पूर्व विधायक, विधायक और जो लोकसभा प्रत्याशी हैं संभावित, उनको भी बुलाया गया था। तो बैठक में शामिल बैजनाथ दुबे ने कहा कि इन बिंदुओं पर चर्चा हुई, इसके साथ साथ धर्म को लेकर के किसी भी टीका टिप्पणी से समाजवादी पार्टी को कार्यकर्ताओं को बचने की नसीहत दी और ख़ास तौर पे Mayawati को लेकर के कहा कि वो बड़ी है, उनका सम्मान करना चाहिए, हम भी सम्मान करते हैं, राजनीतिक बयानबाजी अलग है, लेकिन कोई भी टीका टीका टिप्पणी उचित नहीं है। Pankaj Chaturvedi, TV nine, Lucknow.